जब रस्मों की बात आती है, तो चुन्ने की गुंजाईश होती है, पर जो रस्में मैं करता हूँ, वही आपको भी करनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, एक सेप खराब होने पर पूरी टोकरी खराब नहीं हो जाती, हमें ये देखना होगा, कि इसमें क्या प्रष्टाचार है मेरा सवाल है कि आज जिस दुनिया में हम रहते हैं, वहाँ अध्यात्मिक और धार्मिक, दोनों तरह के कई रास्ते मौजूद हैं, जैसे कि हिंदु धर्म में दोनों हैं, वेद और वेदान्त, तो मैं एक जागरुक चुनाव कर सकती हूँ, कि मैं क्या चुनना चाहूंग पर मैं भ्रमित हूँ, और इस युक की युवा होने के नाते, मुझे वाकई या समझ नहीं आता, कि कोई रिचुल्स या रस्मे क्या आज भी जरूरी है, तो क्या आप मानते हैं कि रस्मों की आज कोई जरूरत है? आप इस युक की युवा हैं, पर ये चुनाव आपको सिर्फ इस देश में मिल रहे हैं, ये बात समझ लीजे, दुनिया के कई दूसरे देशों में अगर आप कहते हैं कि आप चुन सकते हैं, तो आम तोर पर आप मारे जाएंगे, अगर आप मारे नहीं जाते, तो आप हज अजारों अलग अलग तरीकों से परिशान किया जाएगा, इस देश में आप चुनाव कर सकते हैं, जो कि अद्भुत है, क्योंकि हमारे पास कोई ऐसा धार्मिक सम्विधान नहीं है, जिसे बदला नहीं जा सकता, यहां हमारे पास अलग अलग पुस्तके हैं, जिने बदला जा सकता है, जिन पर बहस की जा सकती है, जिनके बारे में कुछ किया जा सकता है, रस्मों की बात करें तो रस्म कैसे बनाई गई, क्या आप रोज सुभा अपने दातों को ब्रश करते हैं, मैं बस पूछ रहा हूँ, आप करते हैं, अरे ऐसा मत कीजिए, इसका मतलब है नही तो हर दिन सुभा आप दांद ब्रश करते हैं ये एक तरह की रस्म है क्या ऐसा नहीं है वाकई लोग कहते हैं सुभा की रस्मे वो पूजा की बात नहीं कर रहे है उनका मतलब है शिट शावर और शेव मैं नहीं करता आप भी नहीं करते तो जो कुछ भी आप रोज करते हैं जरूरी नहीं की पसंद से पर आप वो काम करते हैं क्योंकि आपने तय किया है कि ये मेरे लिया अच्छा है वो आपके जीवन में एक रस्म बन जाती है दांद ब्रश करने की रस्म आपके जीवन में आई क्योंकि आपके माता पिता शायद आपकी मा ने इस पर जोर दिया था जब आप इतनी थी तो उन्होंने जोर दिया आपको अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए आप कहती हैं नहीं मैं खाना चाहती हूँ उन्होंने का नहीं ब्रश नहीं तो नाश्टा नहीं क्या आप अपनी मा के आभारी हैं, जुनोंने संसकार पर जोर दिया, हाँ है ना, आप नहीं हैं, उस समय आप चिड़ गई थी, मैं नाश्टा करने चाती हूँ, समस्या क्या है, हर दिन ब्रश क्यों करूँ, पर अब आप खुश हैं, कि वो आपके जीवन में ये संसकार आपके सवाल में आपने कहा, आध्यात्मिक मार्क कई हैं, नहीं, सिर्फ एक, आध्यात्मिक शब्द का मतलब है, आपको अंदर की ओर मुड़ना होगा, अंदर के रास्ते बहुत सारे नहीं हैं, सिर्फ एक ही है, हलो, सिर्फ एक ही रास्ता अंदर मुड़ता है, ठीक है, आप ऐसे पहुँच सकते हैं, आप ऐसे पहुँच सकते हैं, आप ऐसे पहुँच सकते हैं, पर भीतरी स्थान सिर्फ एक ही है, तो जब आध्यात्मिक्ता की बात आती है, तो ये सिर्फ एक ही है, आपको अंदर की ओर मुड़ना होगा, जब धर्म की बात आती है, तो शायद और ध्यानमगन हो जाए तब उन्हें सरल प्रक्रियाएं सिखाई गई मैं आपको एक घटना बताना चाहता हूँ कई साल पहले एक इंस्टिट्यूट था इन दिनों मैं खुद को ऐसी बद्दी चीजों के हवाले नहीं करता क्योंकि अब मैं ऐसा कर सकता हूँ कई साल पहले एक इंस्टिट्यूट जिन्हें लगता है कि वो साइंटिफिक है उन्होंने कहा चुँकि मैंने उनसे किसी चीज का वादा किया था और उन्होंने कहा हम आपके दिमाग की गामा वेव स्टड़ी करना चाहते है मुझे पता नहीं था कि मेरे दिमाग में गामा वेव से था और उन्होंने मेरे शरीर पर 14 एलेक्ट्रोड्स लगाए और कहा आप ध्यान कीजे मैंने का मुझे ध्यान करना नहीं आता उन्होंने का पर आप सब को ध्यान करना सिखाते हैं मैंने का मैं लोगों को ध्यान सिखाता हूँ क्योंकि वो स्थिर नहीं बैठ सकते मुझे उन्हें स्थिर बनाने के लिए कई तरीके सिखाने पड़ते हैं अगर आप चाहते हैं कि मैं स्थिर होकर बैठूँ तो मैं बिलकुल स्थिर होकर बैठूँगा, अंदर भी और बाहर भी, पर आप जानते हैं कि रिसर्च के लिए पैसे दिये जाते हैं, साइंटिफिक रिसर्च हमेशा आर्थिक मदद से चलती है, तो उन्हें नाम चाहिए, उन्हें ध्यान कौन सा है और गामा तरंगें जो भी वक्वास पर मैं उन्हें ऐसा कोई सुख नहीं देने वाला मैंने का अगर आप चाहते हैं कि मैं बैठूँ और कुछ ना करूँ तो मैं कुछ नहीं करूँगा पर ध्यान नहीं तब बहुत चर्चा के बाद शायद उन्होंने कुछ नहीं के लिए एक नाम ढूण लिया फिर उन्होंने कहा ठीक है आप कुछ मत कीजे मैं बैठ गया लगबग 15-20 मिनिट बाद आपकी कोहनी में एक अजीब जगा है जहां चोट लगे तो जहनाठ होती है तो उन्होंने एक धातू की बस्तिली और टुक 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 उस जगा पर मारने लगे वो बस मेरी हथेली को सुन कर रही थी मैंने सुचा ठीक है ये उनके प्रयोग का हिस्सा है और मैं बैठा रहा फिर उन्होंने मेरे टकने पर मारना शुरू कर दिया दर्द लगातार बढ़ता जा रहा था फिर मैंने सोचा कि वो मुझे इस तरह पीट क्यों रहे हैं मेरी गलती क्या है जब मैंने अपनी आखें खोली तो वो सभी मुझे अजीब नजरों से देख रहे थे मैंने कहा क्यों क्या मैंने कुछ गलत किया उन्होंने कहा हमारी मशीनों के अनुसार आप मर चुके हैं ये तो आपने गजब निशकर्ष निकाला है और फिर वो आपस में बोले बिलकुल ये आदमी बोल रहा है तो ये मरा नहीं है तो उन्होंने कहा हो सकता है कि आपका दिमाग मर गया हो मैंने का मुझे आपकी ये दूसरी राय पसंद नहीं है अगर आप मुझे मृत्यू प्रमान पत्र देते हैं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन brain dead मेरे लिए अच्छा नहीं है क्योंकि ये मेरी गतिविद्यों को प्रभावित करेगा हाँ मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ अगर आप अपने अंदर सब कुछ संभाल सकते हैं तो कोई समस्या नहीं है ये सबसे अच्छा तरीका है बस यही योग है अगर आप इस पूरी मशीन को कैसे संभालना है इस मशीन के सभी स्थरों को आपके शरीर, आपके विचार, आपकी भावनाएं, आपकी उर्जा हर चीज आपको पता है कि इन्हें अंदर से कैसे संभालना है तो आपके लिए कोई रस्म नहीं है मेरे पूरे जीवन में कभी मैंने प्रार्थना नहीं की पर हर चीज के प्रती मेरे अंदर भक्ती है अगर मैं एक पहार देखता हूँ या चटान, या एक पेड, या गाय, या फिर आदमी, महीला, या बच्चे तो मैं प्रार्थना मैं हूँ पर मैं प्रार्थना नहीं करता मैंने किसी भगवान से किसी चीज के लिए कभी प्रार्थना नहीं की तो मैं किसी भी तरह ऐसे कोई रस्न नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं अपनी आँखे बंद कर लेता हूँ तो मैं अपने जीवन के भीतरी और बाहरी दोनों चीजों से निपट सकता हूँ मैं इसे ठीक करना चाहूँ तो मैं आखे बंद कर लेता हूँ अगर मैं उसे ठीक करना चाहूँ तो मैं अपनी आखे बंद कर लेता हूँ अगर आप परियाप्त साधना करते हैं तो आप ऐसे बंद सकते हैं ये पहुँच से बाहर नहीं है, ये हर इंसान के लिए उपलप्त है, वो बस परियाप्त ध्यान नहीं देते पर अगर आप ये नहीं जानते और आप शांत बनना चाहते हैं आप नहीं जानते कि स्थिर कैसे बैठना है, तो मैं क्या करूँगा? मैं आपको एक मंतर सिखाऊँगा, ठीक है? ये कहिए, हर दिन सुबा 20 मिनिट आप ये कहिए, अब आप शांत हो जाते हैं, ये आपकी रस्म है, अगर ये आपके मदद कर रहा है, तो आपकी समस्या क्या है? अगर ये मदद नहीं कर रहा है, तो इसे छोड़ दीजे, कुछ और कीजे, हर दिन सुबा अगर आप स्विमिंग करते हैं, ये आपकी रस्म बन जाती है, आपको अद्भुत लगा, वैसा कीजे, कोई रस्मों के तोर पर योग कर रहा है, कोई पूजा कर रहा है, कोई मंतर बोल रहा है, कोई गीद गा रहा है, अगर वो चीजें उनके लिए काम कर रही है, तो किसी को क्या समस्या है, पर जो रस्में मैं करता हूँ, आपको भी वही करनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता, कोई चीज मेरे लिए काम कर रही है, तो मैं कर रहा हूँ, ये जरूरी नही है के आप भी वही करें पर अगर आप मुझसे पूछते हैं, मान लिजे कि मैं हर दिन सुबह ओम नमस्यिवाय ओम नमस्यॵाय का जाप करता हूँ, यह मेरे लिए काम कर रहा है, अगर आप मुझसे पूछते हैं, मुझे घवराठ हो रही है, मैं क्या करूँ? अरे आप हुम नमस्षिवाय का जाप कीजिए, ये मेरी मदद कर रहा है। अगर आपको ये पसंद आता है, तो आप भी करने लगते हैं, ये आप कुछ और करते हैं, पर बात ये है कि इसे आपके लिए काम करना चाहिए, यही मैं तो पूर्ण बात है। तो रसमें शांदार साधन थे, जिनने एक तरह की समझ से बनाया गया था। एक अरसे के दौरान, शायद उनमें थोड़ी बेईमानी आ गई है। एक अरसे के दौरान, शायद वो कुछ लोगों के शोशन का साधन बन गए हैं। लेकिन एक सेप खराब होने पर पूरी टोकरी खराब नहीं हो जाती। हमें ये देखने में सक्षम होना होगा, कि इसमें ब्रष्टाचार कहां है। उस ब्रष्टाचार को निकाल दीजे और तक्नीक का उप्योग कीजे। हजारों सालों के जीवन में सब्विता ने जो कुछ भी सीखा है, उन सभी चीजों को फैंक कर ये मत सोचिए, कि आप कल फिर से पईये का आविश्कार कर लेंगे। हर कोई मनोचिकितसक के पास लाइन लगा कर खड़ा हो जाएगा, ये जान लीजे। आज मानसिक बीमारियों से पीड़ित लोग इतने हैं क्योंकि कोई भी ऐसी चीज नहीं बची जिससे हम आचार विचार कहते थे। इस जीवन के बारे में कोई तर क्या समझ नहीं है, मैं ऐसा क्यूं हूँ, मेरे अस्तित्तु का स्वभाव क्या है, ना आचार ना विचार। और ऐसा कुछ भी नहीं। देखे, अगर आपकी माता या पिता ने इस बात पर जोर नहीं दिया होता कि दाथ साफ करने की रस्म होनी चाहिए, तो ये हॉल कितना बदबुदार होता। क्योंकि आपकी आजादी की वजए से आप में से कुछ या सभी अगर ये तह कर लेते कि मैं ब्रश नहीं करूँगा, क्या समस्या है। हो सकता है कि आपके लिए कोई समस्या नहों, लेकिन बाकी सभी परेशान होंगे। अगर आप अपना मुझ खोलते हैं और बदबु फैलाते हैं, तो जरूरी नहीं कि ये ब्रश ना करनी के वजए से हैं। आपकी संस्कृती, आपका व्यवहार, आपके बोलने का तरीका, बैठने का तरीका, खड़े होने का तरीका, अगर आपके आसपास के लोग आपकी वजए से परेशान हो रहे हैं, ये हर जगा हो रहा है। कैसा नहीं है? खास कर लड़कियों के लिए? है कि नहीं? अगर साथ तू तड़ाक करके बात नहीं कर सकते थे, आपको हमेशा उनके साथ सम्मान से बात करनी होती थी, जब वो छोटी बच्चियां थी तब भी, हम उनसे लड़ना चाते हैं, हम उनकी पिटाई करना चाते हैं, पर नहीं, आपको लड़कियों के साथ एक खास तरीके से पेश होगा, जब आप ऐसे संस्कारों के साथ बड़े होते हैं, तब आप सीखते हैं कि सड़क परमाईला के साथ कैसे बरताव किया जाए, वरना लोगों के व्यवहार को देखें, सबसे असभ्य, असभ्य का क्या मतलब है, संस्कृती की जरूरी रस्में उन लोगों में नहीं है है ना? तो ये अलग-अलग तरह की रस्में हैं, सामाजिक रस्में, आध्यात्मिक रस्में, धार्मिक रस्में, इससे फर्क नहीं पड़ता, क्या है आपके लिए काम कर रही है या नहीं कर रही? यही एक मातर सवाल होना चाहिए